नमस्कार, मैं Dr Ashish Arya MBBS। आज हम बात करेंगे कि हमें एक दिन में कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है। एक सामान्य व्यक्ति को अगर सामान्य काम करना है तो एक दिन में करीबन 1800 से लेके 2200 कैलोरी की आवश्यकता होती है। और अगर हमें चार से पाँच घंटे कड़ी मेहनत करना है या चार से पाँच घंटे कोई स्पोर्ट्स में हिस्सा लेना है तो एक दिन में करीबन हमें 2500 से 3000 कैलोरी की आवश्यकता होती है। और अगर हमें वज़न कम करना है या हमें डायबिटीज़ है तो एक दिन में हमें करीबन 1300 से लेके 1500 कैलोरी की आवश्यकता होती है। हमें एक दिन के खाने से जितनी कैलोरी चाहिए, अगर उससे 200 से लेके 300 कैलोरी कम रह जाती है या 200 से लेके 300 कैलोरी ज़्यादा हो जाती है तो उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ता है। हमारी बॉडी उसको आराम से एडजस्ट कर सकती है। हमारे खाने में कैलोरी को नापने से भी ज़्यादा ज़रूरी होता है कैलोरी का बैलेंस होना। कैलोरी का बैलेंस होना मतलब कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट से सही मात्रा में, सही प्रतिशत में कैलोरी का होना। हमारे खाने में तीन पौष्टिक तत्व से हमें कैलोरी मिलती है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट। कार्बोहाइड्रेट से हमें करीबन 60 से 70 परसेंट कैलोरी चाहिए होती है, फैट से करीबन 20 से 25 परसेंट कैलोरी चाहिए रहती है और प्रोटीन से 10 से 15 परसेंट कैलोरी चाहिए होती है। कुछ लोग सामान्य काम करने के लिए भी एक दिन में करीबन 3000 से लेकर 4000 कैलोरी लेते हैं। इनके खाने में प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत अधिकतर समय 4 से 5 परसेंट रहता है और अगर ये प्रोटीन से कैलोरी का प्रतिशत 10 से 12 परसेंट कर देते हैं तो इनको जो ज़्यादा खाने की आदत है वो अपने आप धीरे धीरे करके कम होने लगती है।